Hey guys, welcome back to Knotty Stitches. आज के इस वीडियो में हम इस लेस को लगा के सुंदर सा एक नेक डिज़ाइन बनाएंगे। बहुत ही डिफरेंट तरीके से हम इस लेस का इस्तेमाल करेंगे, तो नेक डिज़ाइन को पूरा देखने के लिए वीडियो का एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसे बनाना। इसके लिए मैंने यहाँ पर पेस्टिंग वाली बुकरम ली है, जिसकी लंबाई मैंने ली है 21 इंच और चौड़ाई मैंने ली है 10.5 इंच। अब हम इस बुकरम को बीच में से फोल्ड करेंगे इस तरह से, और अब हम अपने गले की चौड़ाई का निशान इसके ऊपर लगाएंगे। तो गले की चौड़ाई आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। यहाँ पर मैं 3.5 इंच गले की चौड़ाई ले रही हूँ, यानी कि 3.5 इंच, और गले की लंबाई मैं ले रही हूँ 8 इंच। आप अपनी मेजरमेंट से गले की लंबाई और चौड़ाई का निशान लगाने के बाद अपनी पसंद का कोई भी गला यहाँ पर ड्रॉ कर सकते हैं। मैं यहाँ पर पान शेप गला ड्रॉ कर रही हूँ, तो इस तरीके से मैंने नीचे से एक शेप ड्रॉ की है। और अब हम ऊपर से तकरीबन आधा इंच अंदर की तरफ निशान लगाएंगे और इस तरीके से हम यहाँ पर भी एक शेप ड्रॉ कर देंगे। अब हम इस गले के चारों तरफ एक पैनल ड्रॉ करेंगे 1 इंच चौड़ा, इस तरीके से। तो एक एक इंच की दूरी पर हम इस तरह से निशान लगा लेंगे और यहाँ पर भी हम इसी तरह से 1 इंच की दूरी पर निशान लगाएंगे। पैनल की लंबाई हम रखेंगे 9.5 इंच यानी 9.5 इंच, और अब इसे नीचे से हम गोलाई वाली शेप दे देंगे। अब हम एक स्केल की हेल्प से इस तरह निशान लगाएंगे और ऊपर वाले निशानों को भी आपस में इस तरह जोड़ देंगे। तो इस तरीके से हम गले के चारों तरफ 1 इंच चौड़ा बॉर्डर ड्रॉ कर लेंगे। अब हम इसकी कटिंग करेंगे। तो गला हमने कटिंग कर लिया है। अब हमें इसके बीच में से एक पतला सा पैनल कट करना है। बिल्कुल थोड़ा सा हमें बुकरम का हिस्सा यहाँ पर कट करना है, सीधा सीधा इस तरह से। और नीचे से तकरीबन 1 इंच की दूरी पर हमें इसको इस तरीके से कट कर देना है। तो यहाँ पर गला हमारा कटिंग हो गया है। अब यहाँ पर मैंने इसको ब्लैक कलर के कपड़े के ऊपर चिपका लिया है और एक्स्ट्रा कपड़ा कट कर लिया है। अब हम साइड से इस तरह नॉचेस लगाएंगे और अब इस कपड़े को हम अंदर की तरफ मोड़ देंगे और कच्चा टांका यहाँ पर लगा देंगे। तो इस तरीके से एक्स्ट्रा कपड़ा हम अंदर की तरफ फोल्ड कर देंगे और इसको अच्छे से सिल देंगे बिल्कुल सफाई से।
तो यहाँ पर मैंने कच्चा टांका लगा लिया है और अब हम कुर्ती की रॉन्ग साइड पर इस गले को इस तरीके से रखेंगे कि कुर्ती की रॉन्ग साइड और गले की राइट साइड एक दूसरे को फेस करे। और अब इसके सेंटर में मैंने सिलाई लगा ली है ताकि ये बीच में से हिले नहीं। अब हम इसके चारों तरफ बुकरम के बिल्कुल साथ साथ सिलाई लगा लेंगे इस तरह, बिल्कुल बारीक बखिए से, बहुत ही सफाई से हमें सिलाई लगानी है। और चारों तरफ सिलाई लगाने के बाद हम अंदर से एक्स्ट्रा कपड़ा कट करेंगे। सेंटर में कट करते हुए बहुत ही ध्यान रखना है क्योंकि कपड़ा यहाँ पर बहुत कम है
और थोड़ी सी भी अगर कैंची इधर उधर होगी तो हमारा धागा कट जाएगा और हमारा गला ख़राब हो जाएगा, तो इसलिए हमें बहुत ही ध्यान देना है। अब छोटे छोटे नॉचेस लगाने के बाद हम इसको पलट देंगे सीधी तरफ इस तरह से, और पलटने के बाद इसके चारों तरफ हम सिलाई लगा लेंगे इस तरीके से। ये देखिए, बहुत ही सफाई से हमें इसके ऊपर सिलाई लगानी है, बहुत ही ध्यान से। अगर आप बिगिनर हैं तो सिलाई लगाने से पहले अच्छे से पिंस लगा लीजिए ताकि गला बिल्कुल अच्छे से सेट हो जाए और उसके बाद ही आप सिलाई लगाइएगा। तो गला हमारा यहाँ पर बन गया। अब हमें इसके नीचे एक पट्टी लगानी है, लेकिन पट्टी लगाने से पहले हमें गले को अच्छे से सेट करके चौक से निशान लगाना है इस तरह। जितनी भी हमें लंबाई चाहिए उतना हमें चौक से निशान लगाना है दोनों तरफ। अब यहाँ पर मैंने ब्लैक कलर की एक पट्टी तैयार की है इसके नीचे अटैच करने के लिए और इसे मैं कुर्ती की लेफ़्ट साइड पर अटैच कर रही हूँ इस तरीके से। इस तरह से। तो लेफ़्ट साइड पर मैंने यहाँ पर पट्टी अटैच कर दी है और बारीक सी एक मैरून पाइपिंग भी हमारी अपने आप ही बन गई है यहाँ पे। अब मैंने यहाँ पर ब्लैक कलर का ब्रॉकेट का फैब्रिक लिया हुआ है और इसके ऊपर छोटे छोटे मोटिव बने हुए हैं। अब मैं इसको इस तरीके से फोल्ड करके एक ट्रायंगुलर शेप दे दूँगी ताकि इसका एक मोटिव बिल्कुल ऊपर की तरफ नज़र आए। अगर आपके पास इस तरह का छोटे छोटे design वाला ब्रॉकेट नहीं है तो आप कोई भी ब्रॉकेट का फैब्रिक यूज़ कर सकते हैं और उसमें आप सिंपल ट्रायंगल भी बना सकते हैं, या फिर अगर आपके पास ब्रॉकेट नहीं भी है तो आप कोई भी अपनी पसंद के फैब्रिक ट्रायंगल्स इसके ऊपर बना सकते हैं। अपनी लेस के साथ मैच करते हुए कपड़े के आप फैब्रिक के ट्रायंगल्स बना सकते हैं। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पर ट्रायंगल बना लिया है और एक मोटिफ इसका ऊपर की तरफ नज़र आ रहा है।
जब हम इसको गले के नीचे दबा कर लगाएँगे तो एक यही मोटिफ ऊपर की तरफ नज़र आएगा। ये देखिए इस तरह से। तो एक बहुत सुंदर सी डिटेल ऐड हो जाती है इस तरह की चीज़ों से गले में। और ये स्टेप बिल्कुल ऑप्शनल है, आप किसी भी फैब्रिक के ट्रायंगल्स यहाँ पर बनाकर लगा सकते हैं। तो इसी तरह से मैंने बाकी के ट्रायंगल्स भी बनाकर तैयार कर लिए हैं और गले के बीच में इस तरह से अटैच कर लिए हैं। और अब हम गले के ऊपर लेस लगाएंगे। तो इसके ऊपर लगाने के लिए मैंने ये वाली लेस ली है। तकरीबन तीन इंच चौड़ी ये लेस है और वेलवेट के ऊपर सितारों का काम किया हुआ है इसके ऊपर। बहुत इजीली बाज़ार में इस तरह की लेसेस आजकल अवेलेबल हैं। अब क्योंकि ये लेस बहुत चौड़ी है तो घूम घूम कर गले के गोलाई वाले हिस्सों पर तो नहीं लग पाएगी और हमें थोड़ा सा डिफरेंट लुक भी देनी है गले को, तो इसके लिए हम इस लेस को बीच में से कट कर लेंगे। तो ये देखिए इस तरीके से हम लेस को कट कर लेंगे। एक भाग तो हमने लेस का कट करके अलग कर दिया है और इसी तरह से हम एक और भाग कट करके अलग कर लेंगे लेस का। तो आप देख सकते हैं कितना इजीली ये कट करके हम अलग कर पा रहे हैं और एक ही लेस को हमने तीन भागों में डिवाइड कर लिया है। अब हम ये बीच वाला हिस्सा यूज़ करेंगे गले के ऊपर लगाने के लिए। तो यहाँ पर इस हिस्से को हम इस तरीके से कट करेंगे कि इसके जो सीक्वेंस वाले मोटिव्स हैं ये बिल्कुल अलग-अलग नज़र आएँ और लगने के बाद ऐसे लगे जैसे ये एम्ब्रॉयडरी की हुई है। ये देखिए इस तरीके से मैं इसको थोड़ी सी छटाई कर दूंगी यहाँ से। ये देखिए इस तरीके से मैंने इस लेस को अच्छे से कट कर लिया है और बहुत ही सुंदर सी ये लेस हमारी बनकर तैयार हो गई है। अब हम इसको बीच में से भी इस तरह से कट्स लगा लेंगे ताकि ये गोलाई वाले हिस्सों पर आसानी से घूम घूम कर लग सके इस तरीके से। तो ये देखिए अब हम इस तरह से गले के ऊपर इस लेस को रखेंगे। और बहुत ही सफाई से इसको बिल्कुल हल्के हाथ से घुमाते हुए अटैच करेंगे इस तरह से। ये देखिए आप देख सकते हैं कि नीचे से भी गोलाई वाले भाग पे कितनी आसानी से लेस घूम कर लग गई है।
गले के design में चाहे कितने भी कर्व्स हों, ये लेस अब आसानी से लग जाएगी। अब हम इस तरफ भी अच्छे से सिलाई लगा लेंगे। लेकिन ये जो गोलाई वाला हिस्सा है नीचे की तरफ, यहाँ पर हम सीधी सिलाई नहीं लगा सकते, तो हम इस तरीके से, ये देखिए मोटिव्स के बीच में हम इस तरह से सिलाई लगा लेंगे ताकि अच्छे से सेट हो जाएं। अगर हम सीधी सिलाई इसके ऊपर ले जाएंगे तो नीचे से मैरून कपड़ा विजिबल है और यहाँ पर मैं गोल्डन कलर का थ्रेड यूज़ कर रही हूँ, तो वो थ्रेड जो है मैरून कपड़े के ऊपर नज़र आएगा, इसीलिए मैंने सीधी सिलाई यहाँ पर नहीं लगाई। अब बाकी की लेस पर हम इसी तरह से सीधी सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए कितने अच्छे से हमारी ये लेस गले के ऊपर लग गई है और बहुत ही सिंपल और सोबर सा हमारा ये नेक design बनकर तैयार हो गया है। यहाँ पर मैंने गले के design को थोड़ा सा हल्का ही रखा है क्योंकि इसके घेरे और बाजू का design मैं थोड़ा हैवी बनाने वाली हूँ। इसकी स्लीव्स का design देखने के लिए आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही बेल आइकन को भी दबा लीजिएगा ताकि जैसे ही मैं video अपलोड करूँ आप तक नोटिफिकेशन पहुँच जाए। और अगर आपको इसी तरह के और नेक डिज़ाइंस और स्लीव design के video देखने हैं जो मैंने लेसेस का इस्तेमाल करके बनाए हैं, तो उसके लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर क्लिक करके देख सकते हैं। तो गाइज़ आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको मेरा ये video अच्छा लगा तो इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल आइकन है उसे दबाना ना भूलें ताकि आपको मेरे videos के रेगुलर अपडेट्स मिल सकें। साथ ही आप मुझे Facebook पर भी ज़रूर फॉलो कर लीजिएगा, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। तो guys thank you so much for watching. Bye bye.